Hello friends, welcome back my YouTube channel msmaths, जहां मैं अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics related video lectures. So in this video I will explain uh, the Fresnel's third equation and fourth fourth equation. तो फ्रेनल्स की जो फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन है वो आप हमारे प्रीवियस वीडियो में जाकर देख सकते हैं, जहां पे हमने Fresnel's equation, Fresnel से रिलेटेड डेफिनेशन इंपॉर्टेंट जो कि एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछी जाती है, और यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन लॉ और रिफ्लेक्शन लॉ होता है वो भी हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए। तो बात करते हैं इसमें कि हम कैसे आ, कि कोई अगर पोलराइज्ड जो अगर पोलराइज्ड की बात करते हैं, लाइक ई वेक्टर जो है अगर वो पोलराइज्ड है और वो पैरेलल आ रही है वेक्टर के, इसके पैरेलल आ रही है, तो उस कंडीशन में इसका क्या केस होगा और उसमें जो फ्रेनल्स इक्वेशन होगी वो क्या होगी। तो आप देखें जब भी ये सारा चीज वही है कि जब भी हम किसी प्लेन इंसिडेंट को अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे ये वाली जो रे होती है इसको हम कहते हैं इंसिडेंट रे। इसके लिए प्रोपोगेशन कांस्टेंट की आई होता है, यहाँ पे थीटा जो होता है normal, this is the normal है ना, नॉर्मल जो होता है प्लेन के साथ में वो ये होता है ना। ये मीडियम वन है, इसके लिए पैरामीटर क्या हो जाएगा, म्यू वन हो जाएगा, एप्सिलॉन वन हो जाएगा। ये मीडियम टू है, इसके लिए parameter mu two and epsilon two हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं यहाँ पे मीडियम वन है तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग होगा, एन टू एन वन आप इसको कह सकते हैं, एन वन एन टू कह सकते हैं। अब जब यहाँ पे वेव जा रही है तो इसके लिए क्या हो जाएगा, के आर हो जाएगा, यानी कि सॉरी हाँ के आर रिफ्लेक्टेड हो गया, और थीटा जो है इसका थीटा आई हो जाएगा, इसके लिए थीटा आर हो जाएगा, और ये ट्रांसमिटेड है इसलिए ये के टी हो जाएगा, इसके लिए थीटा जो होगा वो थीटा टी हो जाएगा। अब बात करते हैं डायरेक्शंस के बारे में। ये जो है इसके यहाँ पे ई कैप है ना, एक यूनिट वेक्टर जो होता है वो हमेशा इसके प्रोपोर्शनल होता है। अब बात कर रहे हैं कि ई वेक्टर जो है वो कैसा है, पैरेलल है। अब देखो ई वेक्टर पैरेलल का मतलब क्या हो गया, ई वेक्टर जो होगा वो यहाँ पे आएगा, तो ई आई वेक्टर जो होगा वो कैसा है, पैरेलल आ रहा है और पोलराइज्ड है। दूसरा मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो कैसा होगा, परपेंडिकुलर होगा। मतलब परपेंडिकुलर मतलब जब भी हम किसी प्लेन के परपेंडिकुलर किसी फिजिकल क्वांटिटी को शो करते हैं तो हम यहाँ पे सर्कल में डॉट लगाते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, एच आई हो जाएगा। ठीक है, इससे पहले जो डेरिवेशन किया था उसमें हमने ई को यहाँ लिया था और एच को यहाँ लिया था, तो अब इसमें थोड़ा सा चेंज ये करना है कि ई जो है वो पैरेलल है, अब पोलराइज्ड है और पैरेलल है। ठीक है, सिमिलरली केस हम इसमें देखेंगे कि यहाँ पे एच आ जाएगा, यहाँ पे तो एच आर वेक्टर हो जाएगा और ये हो जाएगा ई आर वेक्टर। सिमिलरली यहाँ पे देखेंगे तो ये तो हो जाएगा एच टी वेक्टर और इसके परपेंडिकुलर जो होगा वो क्या हो जाएगा, ई टी हो जाएगा। तो ये चीज आपको थोड़ा ध्यान में रखना, ये जो है ना ई टी है, ये इस प्रकार आपको फिजिकल क्वांटिटी में जो डायग्राम है वो बनाना। और ये वाला जो एंगल है इसको हम इस वाले प्लेन को क्या कहते हैं, प्लेन ऑफ इंसिडेंट। इसको हम क्या कहते हैं, प्लेन ऑफ इंसिडेंट कहते हैं। अब देखो बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करते हैं फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड। तो बाय बाउंड्री कंडीशन लिख देंगे, आई थिंक हमने लिख रखा ऊपर। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ऑन अप्लाइंग बाउंड्री कंडीशन। अब हम यहाँ पे बाउंड्री कंडीशन को अप्लाई करते हैं। तो देखो बाउंड्री कंडीशन को अप्लाई कैसे किया जाता है। जब भी हम किसी फील्ड की बात करते हैं, यहाँ पे हम देखेंगे कि ई आई और ई आर दोनों एक दूसरे के कैसे हैं, अपोजिट है। देख सकते हैं आप, ई आई और ई आर कैसे हैं, एक दूसरे के अपोजिट है। तो उस केस में हम क्या लेंगे, E I minus E R लेंगे। भाई जैसे दूसरे केस में एच आई और एच आर अपोजिट होता है, उस केस में यहाँ पे ई आई और ई आर अपोजिट है। तो ये क्या हो जाएगा, ई नॉट आई माइनस ये हो जाएगा ई नॉट आर. अब ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है यहाँ पे के टी अपॉन के आई के, और यहाँ पे क्या आता है, ई नॉट टी आता है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे इसका क्रॉस प्रोडक्ट किसके साथ में होगा, है ना, ई, है ना, ये क्या होता है, ई आई। एक्चुअली ये हमको प्रूफ करना है, this is the to prove, ये प्रूफ करना है, बट कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। पहले हमने इसको लिख दिया भाई ये प्रूफ करना है। अब हम प्रूफ कैसे करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, यहां लिखेंगे इंसिडेंट के बारे में। क्या लिखेंगे, इंसिडेंट प्लस क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्शन, उसका क्रॉस प्रोडक्ट होगा ई कैप के साथ, इज इक्वल्स टू क्या होगा, यहाँ पे ट्रांसमिटेड आ जाएगा, उसका क्रॉस प्रोडक्ट हो जाएगा ई कैप के साथ में। अब देखो एंगल सबके लिए सेम है, reflection angle and incident angle के साथ में इक्वल होता है, ये हम जानते हैं कि भाई थीटा आई जो होता है वो थीटा आर के इक्वल है। अब यहाँ पे ये प्लस नहीं होगा, ये माइनस होगा, क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में, डायरेक्शन अपोजिट है। का जब सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट जब सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा ई आई। दूसरा, जब ये इस डायरेक्शन में होता है ना तो ये थीटा क्या होता है, ये वाला लिया जाता है, कंपोनेंट इसका हम इधर लेंगे, भाई इसका कंपोनेंट इधर आएगा, तो कंपोनेंट जब इधर आएगा तो ये वाला जो एंगल होगा वो कितना होगा, 90 माइनस थीटा आई हो जाएगा, और वो क्या हो जाएगा, 90 माइनस थीटा आर हो जाएगा। तो एक काम करते हैं ना यार, एक काम करते हैं, पूरा डेरिवेशन अच्छे से करते हैं, तो इसको हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा E vector I cross E cap minus ये क्या हो जाएगा, E vector R cross E cap is equal to ये क्या हो जाएगा, E T vector cross E cap हो जाएगा। अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट जब करेंगे तो थीटा कितना है यहाँ पे, थीटा यहाँ पे 90 माइनस थीटा होगा, थीटा जो होगा वो क्या होगा 90 है ना, एंगल जो होगा 90 माइनस थीटा होगा, तो ये क्या हो जाएगा ई टी हो जाएगा। मॉड लेंगे, मॉड ऑफ ई कैप हो जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा साइन 90 माइनस थीटा आई हो जाएगा, angle of incident. Same angle हम यहाँ पे लेंगे तो ये वाला एंगल, इसका कंपोनेंट लेंगे ना इधर, इसका कंपोनेंट इधर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा 90 माइनस थीटा आर, और ये वाला एंगल क्या हो जाएगा इसके लिए 90 माइनस थीटा टी। सारे एंगल मिल गए हमको, सारे एंगल रख देंगे यहाँ पे, ये हो जाएगा ई आर, ये ई टी नहीं है ना, ई आर, ई आई है इंसिडेंट के लिए। अब हो जाएगा E R mod of E cap, और ये हो जाएगा साइन ऑफ 90 माइनस ये हो जाएगा theta R is equals to, यहाँ क्या हो जाएगा E T mod of E cap, और ये मिल जाएगा आपको साइन 90 माइनस थीटा टी। अब हम क्या करेंगे, इनको लिखेंगे, तो लिखने का तरीका सीधा सा ये हो गया। अब हम इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं, तो सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब हम इसको लिखेंगे तो ये मिल जाएगा आपको यहाँ पे जब एक, यहाँ पे अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो ये क्या मिलेगा आपको यहाँ पे ई नॉट है ना, ये तो कॉस हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? ई आई हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये हो जाएगा cos of theta I minus यहाँ पे क्या आ जाएगा? ई आर हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा? Cos of theta R is equals to ये क्या हो जाएगा? ई टी हो जाएगा और ये हो जाएगा कॉस ऑफ़ थीटा टी। अब देखो हमने कहा कि भाई angle of incidence angle of reflection के इक्वल होता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा? ई आई माइनस, ये दोनों इक्वल हो जाएँगे, E I minus E R हो जाएगा, इन दोनों को हम एंगल ऑफ़ इंसिडेंस ही लेट कर लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा? ई टी और ये हो जाएगा cos of theta T upon ये हो जाएगा कॉस ऑफ़ थीटा आई। इस टाइप से हमने क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। ये हमारे पास में आ गया इक्वेशन नंबर वन। अब हम क्या करेंगे, इसी टाइप से मैग्नेटिक फ़ील्ड के लिए लिखेंगे। तो जब मैग्नेटिक फ़ील्ड के लिए लिखेंगे तो उसको हम कहेंगे by second boundary condition, second boundary condition के बारे में बात करेंगे। तो सेकंड बाउंड्री कंडीशन हम यहाँ पे लगाएँगे, तो सेकंड बाउंड्री कंडीशन क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फ़ील्ड के लिए होगा। मैग्नेटिक फ़ील्ड जो है वो कैसा है यहाँ पे, परपेंडिकुलर है, तो ये क्या हो जाएगा, H I vector plus H R vector हो जाएगा, दोनों एक दूसरे से ऐड हो जाएगा और वो कैसा है यहाँ पे ई कैप के साथ में क्रॉस प्रोडक्ट हो जाएगा। इसी टाइप से इसके साथ में इसका क्रॉस प्रोडक्ट होगा। अब यहाँ पे इसके साथ में जो एंगल है वो किस, कितना है यहाँ पे, अगर हम एच आई के बारे में, एच आई परपेंडिकुलर है, एच आई का ई के साथ में एंगल क्या होता है, साइन थीटा 90 डिग्री है। तो यहाँ से जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे ना तो ये हो जाएगा एच आई प्लस ये हो जाएगा एच आर और यहाँ से इसका एंगल आ जाएगा डॉट ई कैप और यहाँ आ जाएगा sine 90 is equals to ये हो जाएगा H T mod of E cap और यहाँ आ जाएगा साइन 90। अब जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये मिलेगा आपको वन, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा H I is equal sorry H I plus R, क्या हो जाएगा H I plus H R is equals to ये हो जाएगा एच टी, साइन नाइनटी वन होता है। ये यहाँ पे अब हम एच की वैल्यूज पुट करेंगे, एच को ई में कन्वर्ट करना है ना, एच की वैल्यूज क्या होती है उसको समझना जरा। एच की वैल्यूज एक्चुअल में क्या होती है कि यहाँ पे जब हम इसको पुट करते हैं ना भाई, एच जो होता है वो हमेशा K into E upon mu one mu into frequency के इक्वल होता है। अब जब हम आई की बात कर रहे हैं एच आई की, तो ये क्या हो जाएगा, के आई हो जाएगा। ई की बात कर रहे हैं ना भाई, देखो ये ई जो होता है ना, अब मैं अगर ई आई लिखूँगा, ई को हम क्या लिखते हैं, ई को हम यहाँ पे लिखते हैं उसका लाइक यहाँ पे हमने इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या लिखा है, इसको हमने ई नॉट में कन्वर्ट करना है, इसको हमने ई नॉट में कन्वर्ट करना है। ये काम हमने यहाँ पे किया नहीं, हमको ई नॉट में कन्वर्ट करना है। तो एक काम करेंगे, जब हम ई नॉट में कन्वर्ट करते हैं तो क्या करते हैं, इसको लिखते हैं E naught I, E to the power minus क्या लिख करते हैं, K R minus omega T. ये वाला टर्म सबके साथ में आता है, तो सबके साथ में आएगा तो इक्वल होता है, क्योंकि के आर, क्योंकि इसके लिए क्या होता है के आर है ना, प्रोपोगेशन कांस्टेंट इक्वल होता है और फ्रीक्वेंसी दोनों के लिए इक्वल होती है। तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, पूरा टर्म कट हो जाएगा। इसके लिए आप हमारे प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जहां पे मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है। तो ये क्या हो जाएगा, ई नॉट आई हो जाएगा, माइनस ये क्या हो जाएगा, ई नॉट आर हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, ई नॉट टी हो जाएगा, अपॉन यहाँ पे आ जाएगा cos of theta T upon cos of theta I हो जाएगा। इसको हम कहेंगे इक्वेशन नंबर वन। तो वही काम हम यहाँ पे करेंगे कि ये जो ई लिखा है ना यार, इस ई की जगह हम ई नॉट लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा, के आई हो जाएगा, ये हो जाएगा ई नॉट आई अपॉन क्या हो जाएगा, म्यू वन, और फ्रीक्वेंसी सबकी सेम होती है।
प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे, जो हम लिखेंगे तो ये हो जाएगा के आर, ये हो जाएगा ई not are upon क्या आ जाएगा म्यू वन ओमेगा। अब क्यों लिखा है ऐसा, म्यू वन म्यू वन दोनों के लिए क्यों आया, क्योंकि दोनों रिफ्लेक्शन और इंसिडेंट एक ही प्लेन में होता है ना भाई, एक ही मीडियम में होता है, इसलिए इसके, इसके लिए म्यू वन आ गया। जब इसके लिए लिखेंगे तो हो जाएगा के टी, ये हो जाएगा ई not T upon क्या आ जाएगा म्यू टू इंटू फ्रीक्वेंसी होगा। अब एक ध्यान रखें, for non conducting medium, non conducting medium के लिए म्यू वन जो होता है वो म्यू टू के इक्वल होता है, मतलब ये पूरा टर्म यहाँ से कैंसिल हो जाएगा because frequency तो ऑलवेज, ऑलरेडी इक्वल है, तो ये क्या हो जाएगा के आई। अब दूसरा ये भी ध्यान रखो, के आई अपॉन के आर जो होता है वो इक्वल होता है, क्या होता है के आई अपॉन के आर जो होता है इक्वल होता है, तो इसको मैंने के I let कर दिया, तो ये हो जाएगा E naught I plus E naught R is equal to K T upon K I, यानी कि हमने क्या कर दिया दोनों को के आई अपॉन के, के आई और के आर को दोनों हमने के I let कर दिया, तो ये जाएगा के टी अपॉन के आई, आगे आ जाएगा आपके पास में ई not T, इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर टू। अब हमको क्या करना है, इस इक्वेशन नंबर टू में पहले दोनों को ऐड करना है, पहले दोनों को ऐड करना है, तो equation number one plus equation number two, अब हमने इनको किया है ऐड। जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, देखो आर वाला कंपोनेंट कट हो जाएगा, दोनों माइनस है इसलिए ये हो जाएगा two of E naught I is equals to, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है cos of theta T upon cos theta I E naught T, दोनों में से कॉमन आ जाएगा ई not T, तो देखो ई not T दोनों में कॉमन आ गया, वहां है हमारे पास में cos of theta T upon theta I और यहाँ पे आ जाएगा के टी अपॉन के आई। अब देखो by reflection, sorry by refraction law of electromagnetic wave कि के आई, सॉरी के टी जो होता है, यहाँ पे जो के टी होता है ना वो के टी अपॉन के आई जो होता है बाय स्नेल लॉ कह दो तो वो किसके इक्वल होता है, sine theta I upon sine theta T. देखो टी ऊपर है तो टी नीचे आएगा, आई ऊपर है तो आई इधर आ जाएगा, तो ये चीज ध्यान रखना, मतलब जस्ट उल्टा होगा, ठीक है। तो टी नीचे आएगा, अब टी आई है ना, आई नीचे है तो आई ऊपर आएगा, टी ऊपर है तो टी नीचे आएगा, ये चीज इसमें ध्यान है, और प्रोपोर्शनल, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये हो जाएगा two E naught I is equals to ये हो जाएगा ई not T, जब हम यहाँ रखेंगे तो हो जाएगा sine theta T, sorry sorry cos theta T है ना, तो ये हो जाएगा cos of theta T upon ये हो जाएगा cos of theta I plus क्या हो जाएगा यहाँ पे साइन थीटा आई अपॉन क्या हो जाएगा साइन थीटा टी, जस्ट उल्टा हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, तो जो हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो इसको ऐसे नीचे लिख देंगे, तो ये हो जाएगा ई not I upon ये हो जाएगा ई not T, ठीक है। और ये कैसा है, पैरेलल है, is equals to क्या करेंगे, इस टू को नीचे लेंगे, पहले हम इसका एलसीएम ले लेंगे, तो ये हो जाएगा sine theta I cos theta T plus क्या हो जाएगा sine theta I, sine theta, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ पे ना टी होगा, यहाँ पे टी होगा, यहाँ पे टी होगा तो यहाँ पे भी टी हो जाएगा, क्योंकि हम एलसीएम ले रहे हैं, तो sine theta T cos theta T plus यहाँ आ जाएगा Sine theta i cos theta i, और नीचे क्या रह जाएगा इसके नीचे? Cos theta i sine theta t, ये थीटा है। अब जब इसको लिखेंगे तो ये फॉर्मूला बन रहा है भैया, ये फॉर्मूला बन रहा है। एक काम कर दो, आप टी को ऊपर लिख दो, इसको नीचे लिख दो, क्योंकि फ्रेनल इक्वेशन कहता है कि टी ऊपर रहता है और इंसिडेंट वाला ट्रांसमिटेड वाला ऊपर रहता है, इंसिडेंट वाला नीचे रहता है, तभी उसका रेशियो बनता है और वो फ्रेनल इक्वेशन बनती है। और ये पैरेलल के लिए है। अब हमने इसको उल्टा किया है और यहाँ से जो टू था ना यार, उस टू को हमने यहाँ लिख दिया, ये जो टू था ना उसको हमने नीचे लिख दिया, तो ये ऊपर चला जाएगा। तो भैया ये क्या बन जाएगा, two of cos of theta i, ये हो जाएगा sine of theta t upon, ये जो फॉर्मूला बन रहा है ना, इसमें हम क्या कर सकते हैं, साइन सी डी फॉर्मूला लगा दो, अलग अलग कर देंगे तो ये सी डी फॉर्मूला बन जाएगा। या फिर एक काम करो ना, इसी को एज इट इज लिख दो, एज इट इज लिख दो, sine theta t cos of theta t plus ये क्या हो जाएगा, sine theta i cos of theta i. इतना करने पे आप यहाँ पे लिख देना this is the third third Fresnel's equation. ये जो इक्वेशन है वो कैसी के, थर्ड फ्रेनल्स इक्वेशन। तो ये आपको ऐसे थर्ड निकालना है। फर्स्ट सेकंड हमने हमारे प्रीवियस डेरिवेशन में किया है, अब हम बात कर रहे हैं थर्ड के बारे में। अब आपको फोर्थ निकालना है। फोर्थ कैसे निकालेंगे? फोर्थ निकालने के लिए हम इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू को लेस कर देंगे। तो जब लेस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, देखो लेस करने पे क्या मिल जाएगा, लेस करने पे ये हो जाएगा ई नॉट आई माइनस ये हो जाएगा ई नॉट आर, ठीक है, इज इक्वल्स टू यहाँ क्या आ जाएगा cos of theta t upon ये हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा आई। फिर क्या करेंगे, के आई अपॉन क्या हो जाएगा, के टी हो जाएगा, फिर लिख दिया कॉस ऑफ आई, ठीक है, इसके साथ में कॉस ऑफ आई हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे के आई अपॉन लिखेंगे के टी और ये हो जाएगा ई नॉट आर. अब ये कहां से आया, जब हमने इक्वेशन नंबर वन में इक्वेशन नंबर टू का यूज किया, यहाँ पे या तो यूज कर सकते हो या तो एक काम करो ना, एक काम करो ना, यहाँ पे आप क्या करो ई नॉट आर ये वाली जो वैल्यू है इसको वहां पे पुट कर दो, या फिर आप क्या करो इक्वेशन नंबर वन में से मैं अगर इसको माइनस करूंगा इक्वेशन नंबर वन में से टू को, तो ई नॉट आई माइनस नहीं करेंगे, एक्चुअली इसका यूज करेंगे उसमें, ठीक है, हम इसका उसमें यूज कर लेंगे ना, ई नॉट टी की जगह वो वाला वैल्यू रख देंगे, भाई ई नॉट टी की जगह ये वाला वैल्यू पुट कर देंगे, इसमें से ई नॉट टी का वैल्यू रखेंगे उसमें रख देंगे ना, माइनस नहीं कर रहे हैं एक्चुअली यहाँ पे, इसमें इसका यूज कर रहे हैं। हम ऐसा लिख सकते हैं by equation number one and equation number two, तो ये टर्म आपको मिल रहा है। अब इस टर्म से क्या करना है, थोड़ा मैंने डायरेक्ट लिखा है, सॉल्व करने पे ये मिलेगा, तो ये क्या हो जाएगा देखो ई नॉट आई। अब क्या कर रहे हैं हम, पहले तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ध्यान से समझना, पहले हम कर रहे हैं इसको मल्टीप्लाई, अब हम कर देते हैं इसको मल्टीप्लाई। तो एक काम करना ना, यहाँ पे actually this is not cos of i, यहाँ पे कॉस ऑफ आई कैसे आ सकता है, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे मिलेगा आपको ई नॉट आई, ये ठीक है। अब क्या कर रहे हैं, इसको हम पहले मल्टीप्लाई करेंगे, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा के आई अपॉन के टी, ये हो जाएगा cos of theta T upon cos of theta I, और ये हो जाएगा ई नॉट आई, प्लस क्या हो जाएगा cos of theta T cos of theta I K I upon K T into हो जाएगा ई नॉट आर। अब देखो, अब देखो इस ई नॉट आर को हम उधर भेज रहे हैं और इस वाले पूरे टर्म को हम इधर ला रहे हैं, तो क्या टर्म बनेगा, ई नॉट आई कॉमन आ जाएगा, ई नॉट आई कॉमन आएगा और वो इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो जाएगा वन माइनस के आई अपॉन के टी, और ये हो जाएगा cos of theta T upon cos of theta I, ठीक है। और ये जब उधर जाएगा तो पूरा पॉजिटिव हो जाएगा, तो थीटा आर कॉमन आ जाएगा, वन प्लस ये हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा टी, ये हो जाएगा cos of theta I into K I upon K T हो जाएगा। ये इसका आपके पास में एक्सप्रेशन मिलेगा। अब वापस क्या करना है आपको, ई आर में ई टी ई आई का डिवाइड करना है, तो क्या कर देंगे हम यहाँ पे, इधर हम लिखेंगे तो ये हो जाएगा E naught R upon E naught I कर रहे हैं ना, डायरेक्ट कर लेते हैं, चलो पहले आप ऐसे भी कर सकते हो भाई इसको इधर लाओ। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको इधर ला रहे हैं, उसको इधर ला रहे हैं, तो क्या करेंगे, ये वाला टर्म ऊपर आएगा तो वो वन माइनस, अब देखो इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, जब भी हम के आई अपॉन के टी करते हैं तो क्या करते हैं, टी ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा साइन थीटा टी, आई नीचे आएगा भाई, आई ऊपर इसलिए नीचे आएगा तो ये हो जाएगा साइन थीटा आई, इसको हम यहाँ लिखेंगे। अब जब इसको लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा साइन थीटा टी अपॉन ये हो जाएगा साइन थीटा आई इंटू क्या हो जाएगा कॉस थीटा टी अपॉन, एक सेकेंड, हाँ कॉस थीटा टी अपॉन ये हो जाएगा कॉस थीटा आई हो जाएगा, ठीक है। अब इसके नीचे क्या आएगा, इसके अपॉन में आएगा ये वाला टर्म, तो क्या हो जाएगा one plus cos of theta T upon cos of theta I, और आगे क्या हो जाएगा साइन ऑफ थीटा टी और नीचे आ जाएगा साइन ऑफ थीटा आई। अब आप देखो जब हम इसका एलसीएम लेंगे E naught R upon E naught T करके, पैरेलल है इसलिए एलसीएम लेंगे तो यहाँ से ये नीचे एलसीएम आएगा, इधर से ये नीचे एलसीएम आएगा, दोनों कट हो जाएगा, तो हमारे पास में फाइनल रिजल्ट क्या मिलेगा, ये ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा sine of theta I cos of theta I minus sine of theta T cos of theta T upon क्या हो जाएगा, ये नीचे प्लस हो जाएगा, प्लस इसका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, प्लस इसका LCM cos of theta I sine of theta I plus क्या हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा टी और साइन ऑफ थीटा टी। इस टाइप से हमने क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। आप अगर इतना करके छोड़ देंगे, आगे, आगे भी ट्रिग्नोमेट्री के लिए हेल्प सॉल्व कर सकते हैं, but generally this is the Fresnel's fourth equation. तो ये जो है वो फोर्थ इक्वेशन है किसकी, फ्रेनल्स की। तो जो फ्रेनल्स लॉ है उसके लिए ये इक्वेशन जो है वो फोर्थ है। अब क्या करते हैं, सिमिलरली जैसा हमने प्रीवियस डेरिवेशन में किया, इसके लिए क्या करते हैं, आर फाइंड करते हैं। देखो आर क्या होता है, समझने की कोशिश करना, हम आर फाइंड कर रहे हैं। आर का मतलब होता है E naught R upon E naught T का स्क्वायर।
तो इसका स्क्वायर कर दो। अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा यहाँ पे, तो सिंप्लीफाई अगर हम यहाँ पे करते हैं, ऊपर नीचे अगर डिवाइड करते हैं, एक्चुअली जनरली इसको पूरा सिंप्लीफाई करने पे ये वैल्यू मिलेगा आपको tan square theta i minus theta t upon ये हो जाएगा tan square theta i plus theta t. ये इसको सॉल्व करना है, ऊपर नीचे क्या करेंगे, कॉस का डिवाइड कर देंगे, उधर से कॉस कॉमन आ जाएगा। आई थिंक मतलब ऐसा कुछ करने में जनरली वो डेरिवेशन बड़ा हो जाएगा, पर इतना करना नहीं है, ये डायरेक्ट रिजल्ट लिखना है आपको। फिर क्या करना है आपको, जब हम यहाँ से टी फाइंड करेंगे, यहाँ से टी फाइंड करेंगे तो टी क्या होता है, देखो टी होता है E naught R upon E naught T का होल स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद में के टी अपॉन के आई होता है, उसके बाद में cos of theta t upon cos of theta i होता है। अब यहाँ पे इसका वैल्यू क्या रखेंगे हम, वापस इसका वैल्यू रखेंगे हम यहाँ पे, ये हो जाएगा E naught R upon E naught T का होल होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये वैल्यू हम यहां से लाएंगे, ये वाली वैल्यू पूरी, ये वाली जो वैल्यू है ना, इस वाली वैल्यू को हम यहाँ पुट करेंगे। फिर इसका मतलब हो जाएगा के है ना साइन थीटा आई अपॉन ये हो जाएगा साइन थीटा टी, क्योंकि जस्ट उसका अपोजिट हो जाएगा, और यहाँ आ जाएगा cos of theta t upon ये हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा आई, ये हो जाएगा टी। अब इसको पूरा सिंप्लीफाई करेंगे, इसको सबको मल्टीप्लाई करना है, एलसीएम वगैरह लेके आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो लास्ट में आपको जो R parallel plus T parallel जो होगा उसका वैल्यू आपको वन मिलेगा। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब बात आती है डिग्री ऑफ, एक्चुअली यहाँ पे पी जो है पैरेलल है, दूसरा हम कह रहे हैं साथ में पोलराइज्ड भी है। देखो जब भी पोलराइज्ड होता है तो हम क्या करते हैं वहां पे polarise degree, degree of polarisation find करते हैं, तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहां से हमको क्या फाइंड करना है, इसके लिए डिग्री ऑफ पोलराइजेशन। तो डिग्री ऑफ पोलराइजेशन पे न्यूमेरिकल भी बन जाता कभी कभी कि डिग्री ऑफ पोलराइजेशन फाइंड करो, तो ये होता है R perpendicular minus R parallel upon क्या हो जाता है R perpendicular plus R parallel. ये जो होता है इसको हम कहते हैं डिग्री ऑफ पोलराइजेशन। तो इस टाइप से हम डिग्री ऑफ पोलराइजेशन यहाँ पे फाइंड करते हैं। इसके नेक्स्ट जो वीडियो है वो उसमें हम उसमें हमने डिस्कस किया है कि जो ब्रूस्टर लॉ होता है, यानी कि पोलराइजेशन से रिलेटेड बात आती है आगे, तो ब्रूस्टर लॉ की बात आती है तो उस कंडीशन में हम इसका यूज करते हैं। तो I hope आपको जो पूरा केस है वो समझ में आया होगा। So thanks for watching this video, keep watching msmaths and subscribe the channel msmaths. Thank you, bye bye.